फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं दो केमिकल्स की ऐसी कंपनियां जो काफ़ी छोटी हैं अगर देखा जाए market कैप के हिसाब से, लेकिन रिटर्न देने में बहुत बड़ी हैं। तो ऐसी आशा रखते हैं कि ये जो कंपनियों के बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं, आने वाले पाँच साल में हमें थाउजेंड परसेंट रिटर्न्स यहाँ से प्राप्त हो सकते हैं, ऐसी आशा कर रहे हैं। चूँकि बहुत छोटी कंपनीज हैं इसलिए मैं सचेत कर दूं कि काफ़ी रिस्की भी हो सकती हैं। ये जो स्टॉक के बारे में हम चर्चा करेंगे, नाम हम शुरू में ही बता देंगे। अगर फिर भी आपका दिल नहीं मानता है तो कम से कम पाँच वर्ष का लक्ष्य रखें होल्ड करने का और एक छोटी पूंजी के साथ ही शुरुआत करें। अगर देखें पिछले कुछ वर्षों में तो जो भारतीय रसायन की कंपनियां हैं उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है, इसलिए काफ़ी बेहतरीन रिटर्न बनाकर इन्होंने दिया है। कारण रहा जो मुख्य अगर हम देखें ग्रीन चाइना इनिशिएटिव 2015 में, जो कि बहुत बड़ा उत्पादक देश है चाइना, अगर देखें तो 40% के करीब दुनिया भर में अपनी हिस्सेदारी रखता है केमिकल की खपत में। तो हुआ क्या था, वहाँ पोल्यूशन को देखते हुए कई सारी कंपनियों को बंद कर दिया गया, कई सारी कंपनियों की जो है मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी घटा दी गई। तो उसका जो टोटल लाभ मिला है वो भारतीय केमिकल कंपनियों को शुद्ध रूप से मिलना शुरू हो गया है। स्पेशलिटी कंपनीज को काफ़ी फ़ायदा होने लगा। स्पेशलिटी केमिकल्स एक प्रकार का रॉ मटेरियल देता है। अगर देखें जैसे कि अनेक प्रकार के उद्योग हो गए, टेक्सटाइल उद्योग हो गया, ऑटो इंडस्ट्रीज़ हो गई, कंस्ट्रक्शन उद्योग हो गया, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स हो गया और फार्मास्यूटिकल की जो है इन सारी जगहों पे स्पेशलिटी केमिकल्स की मांग रहती है। और इन्हीं कारणों से हम आशान्वित हैं कि आगामी पाँच वर्ष और भी जो है ग्रोथ केमिकल इंडस्ट्री में हमें देखने को मिल सकती है, मिल सकती है, ऐसी संभावना है। इन सारे अवसरों को हम भांपते हुए हमें कुछ केमिकल के स्टॉक्स अपने पोर्टफोलियो में अवश्य रखना चाहिए ताकि हाई ग्रोथ का लाभ हमें मिल सके। क्योंकि आपको ही पता है कि भारत सरकार भी जो है पीएलआई स्कीम में केमिकल्स कंपनियों को सम्मिलित कर चुकी है, एक्सपोर्ट्स को भी बढ़ावा दिया जा सके और यहाँ मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी भी बढ़ाई जा सके। यहाँ पे हम दो कंपनियों के बारे में चर्चा करने वाले हैं, एक है mangalm ऑर्गेनिक्स और दूसरी है केमक्रक्स इंटरप्राइजेज। chemcrux एंटरप्राइज अगर हम देखते हैं, manufacturers of processing of bulk drugs, intermediates, dyes हो गया, पिगमेंट्स हो गया, इनका जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वो पड़ता है अंकलेश्वर गुजरात में। अगर हम इस स्टॉक का भाव देखते हैं तो एक सौ छियालीस रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। इसकी जो टोटल market कैपिटल है देखिए 217 करोड़ की, एक बहुत ही छोटी सूक्ष्म माइक्रो कैप कंपनी भी कह सकते हैं आप। और अगर देखते हैं प्राइस टू अर्निंग रेशियो है 24 का, प्राइस टू बुक है 4.28 का, 10 की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है। प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर हम देखते हैं 72.94% है, जो कि गजब की है। अर्निंग पर शेयर निकल के आ रहा है एक सौ छियालीस रुपये के स्टॉक प्राइस में छः रुपये तीन पैसे। और सेल्स ग्रोथ अगर हम देखते हैं, मान लीजिए एक लंबी अवधि की पाँच वर्षों की देखें तो कंपाउंडिंग के हिसाब से 21.53% निकल के आ रही, तीन वर्षों की आ रही 19.23%। एक लंबे समय के अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं तो पाँच वर्षों की निकल के आ रही अड़तीस दशमलव सात तीन परसेंट।
तीन वर्षों की आ रही 55.78 परसेंट। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर हम देखते हैं पाँच वर्षों की अट्ठाईस दशमलव चार चार प्रतिशत है, तीन वर्षों के छत्तीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर हम देखते हैं तो पाँच वर्षों की छत्तीस दशमलव आठ चार प्रतिशत है, तीन वर्षों की forty five point one one percent है। डेट टू इक्विटी रेशियो देखते हैं जीरो दशमलव जीरो टू, देखा जाए डेट बहुत कम है। प्रमोटर्स के पास एक डिसेंट होल्डिंग तो है ही, साथ ही साथ यहाँ पे कोई भी शेयर यहाँ पे इनके गिरवी नहीं है, तो यानी कि इस कंपनी में डेट भी बहुत कम है और कोई भी शेयर प्लेस भी नहीं और प्रमोटर्स के पास अच्छी खासी होल्डिंग भी है। अगर हम कुछ वर्षों के नेट सेल्स देखते हैं, मान लीजिए 2017, 18, 19, 20, 21, तो इन पाँच वर्षों में अगर आप देखेंगे तो 2017 में 27 करोड़, अगले वर्ष बढ़ के 31, उसके बाद 55 करोड़, फिर सत्तावन करोड़ और 2021 के वित्त वर्ष में हालांकि यहाँ पे मामूली सी घटी है। उसका कारण ये भी हो सकता है कि लॉकडाउन 2020 और 21 के मध्य में था और बहुत सारी कंपनियां प्रभावित हुई हैं। इसी प्रकार से अगर हम देखते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो काफ़ी कमाल का निकल के आया 2017 से 18 और 19 और 20 के मध्य, और 2021 हम देख सकते हैं कि पिछले वर्षों के मुकाबले थोड़ा सा कम है। नेट प्रॉफिट भी अगर हम देखें कुछ वर्षों के अंतराल में देखते हैं, मान लीजिए 2017 में जहां डेढ़ करोड़ के आसपास था, वहीं सीधे 2021 के वित्त वर्ष में हो गया है करीब 9 करोड़ पहुंचने वाला है। पाँच वर्षों के अंतराल में अगर हम देखते हैं जो शुद्ध मुनाफा है करीब करीब कई गुना हो जा रहा है, तो इसका मतलब है कि जाहिर सी बात है कि आपको भी अच्छे रिटर्न्स प्राप्त होंगे। हम देखेंगे क्या रिटर्न बना के दिया है, आपको बताएंगे। बोरोइंग्स अगर हम देखते हैं तो काफ़ी कम हुआ है 2020 और 2021 के मुकाबले, देखिए आधे से भी आधा हो गया है, जबकि अगर टोटल रिजर्व सरप्लस देखते हैं तो 35 करोड़ से ज़्यादा का है। तो ओवरऑल कंपनी इस प्रकार से अभी वर्तमान जो वैल्यूएशन अगर देखते हैं पी रेशियो 24 का है या प्राइस टू बुक वैल्यू और भी कई चीज़ें देखते हुए जिस प्रकार से केमिकल का जो फ्यूचर है, तो मुझे लगता है ओवरऑल कंपनी के फंडामेंटल्स ठीक लग रहे हैं, कंपनी का व्यापार अच्छा लग रहा है। अगर देखें साढ़े सात सौ का एक लॉट है, संभवतः जल्द ही ये मेन बोर्ड में आ जाएगा, तो उसके पश्चात जो है इसमें और भी तेज़ी देखी जा सकती है। दूसरा स्टॉक जो हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों, उसका नाम है मंगलम ऑर्गेनिक्स लिमिटेड। अगर देखते हैं इनके प्रोडक्ट्स पहले हम देख लें। Mangalam Organics Limited is one of the largest Indian manufacturers of camphor. The company also manufactures a range of pine chemistry based resins. तो आप देख सकते हैं इनके प्रोडक्ट्स कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं, जो रेजिन्स वगैरह है। पेंट्स की जो कंपनियां हो गई, एशियन पेंट्स हो गया, कंसाई नेरोलैक हो गया, बर्जर पेंट्स हो गया, पीडीलाइट इंडस्ट्रीज़ हो गया, इन सब के लिए जो है ये प्रोवाइड करती है केमिकल। उसके पश्चात अगर देखते हैं कपूर जो इनका प्रसिद्ध ब्रांड है मंगलम के नाम से, वो भी है। और भी कई टॉप की एफएमसीजी कंपनियां भी इनकी जो है क्लाइंट्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं हिमालय हो गया, डाबर हो गया, आईटीसी हो गया, कोलगेट हो गया, डीमार्ट हो गया जिसमें इनके प्रोडक्ट्स रखे रहते हैं, वहाँ से बिकते हैं। रिलायंस रिटेल हो गया, अमेजॉन हो गया, स्पेंसर हो गया, यहाँ से इनके डायरेक्ट प्रोडक्ट्स भी खरीद सकते हैं। टरपेन प्रोडक्ट्स में देखिए कैम्फोर, कैम्फीन, डायपेंटीन, ये सारे प्रोडक्ट्स हैं। रेजिन्स प्रोडक्ट्स हो गए, अल्काइल फिनोलिक रेसिन्स, ये सारे जो है जो हमने पेंट्स की कंपनियां भी देखी। और रिटेल में जो दस परसेंट इनको आमद होती है मंगलम और कंप्योर, ये सारे जो आपके आउटलेट्स होते हैं, डीमार्ट वगैरह जो बड़े बड़े मॉल्स हैं, वहाँ पे ये प्रोडक्ट डायरेक्ट ये बेचते हैं रिटेल्स को। मंगलम का जो प्राइस चल रहा है आठ सौ अठहत्तर, अगर हम साल का हाई लो देखते हैं तो बारह सौ निन्यानवे का हाई बनाते हुए काफ़ी गिर चुका है। साल का जो लो हाई है अगर देखते हैं सात सौ इक्यासी का साल का लो है, बारह सौ निन्यानवे यानी कि तेरह सौ एक रुपये कम नहीं तो हाई है साल का। फिलहाल आठ सौ अठहत्तर के प्राइस पे अभी यहाँ पे ट्रेड हो रहा है, यानी काफ़ी अपने हाई से करेक्ट हो चुका है। market कैप, ये भी एक छोटे स्मॉल कैप की कंपनी है, अगर देखते हैं सात सौ चालीस करोड़ के आसपास इसकी टोटल market कैप है। वैल्यूएशन वाइज अगर हम देखें प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है एट पॉइंट सेवन सिक्स का, जो प्राइस टू बुक रेशियो है टू पॉइंट फोर थ्री का, दस की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है। डिविडेंड यील्ड zero point one eight percent है, डिविडेंड पे करता है। टोटल जो डेट है वो चौबीस करोड़ के आसपास है और प्रमोटर्स के पास fifty four point nine one percent की होल्डिंग है। Earning per share ninety eight point six two. Sales growth अगर हम देखते हैं पाँच वर्षों की चौदह दशमलव आठ प्रतिशत है, तीन वर्षों की eleven point nine nine percent है। प्रॉफिट ग्रोथ अगर हम देखते हैं पाँच वर्षों की साठ परसेंट के आसपास है, तीन वर्षों की eighty point eight five percent है, लास्ट ईयर की seventy eight point one three percent है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर हम देखते हैं पाँच वर्षों की अड़तीस प्रतिशत है, तीन वर्षों की पचास प्रतिशत है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर हम देखते हैं पाँच वर्षों की तो अड़तीस प्रतिशत है, तीन वर्षों की चौवन प्रतिशत है। डेट टू इक्विटी रेशियो इसका भी ठीक है ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो। तो इस तरीके से ये कंपनी भी काफ़ी आकर्षक लग रही है और प्रमोटर्स के पास जो है होल्डिंग हम देख ही चुके हैं, यहाँ भी कोई भी शेयर इनका भी गिरवी नहीं है। पब्लिक होल्डिंग में जो सबसे बड़ी होल्डिंग है वो राधा कृष्ण दमानी साहब भी है, इसमें इनकी वैल्यू जो है करीब सिक्सटीन करोड़ के आसपास है। टू पॉइंट वन सेवन परसेंट की होल्डिंग होल्ड कर रहे हैं इस कंपनी में। कंपनी के पास जो रिजर्व्स है करीब करीब दो सौ तैंतालीस करोड़ का है और किसी प्रकार की यहाँ पे बोरोविंग्स नहीं है, ज़ीरो है। ठीक है, तो डेट फ्री कंपनी है। अब जिस प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं, जिस प्रकार की कंपनियां हैं, केमिकल की छोटी कंपनियां हैं, अब देख लेते हैं कि इन्होंने रिटर्न किस प्रकार के बना के दिए हैं। देखिए, mangalm ऑर्गेनिक्स ने आपको दस सालों में आपका पैसा करीब पैंतीस गुना कर दिया है, यानी कि अगर आपने सौ रुपये लगाए हैं तो वो साढ़े तीन हज़ार रुपये हो चुके हैं, थर्टी फाइव हंड्रेड परसेंट के आसपास के रिटर्न मिल रहे हैं। जिन्होंने पाँच साल पहले इस कंपनी में पैसा लगाया है, मान लीजिए किसी ने सौ मान लीजिए किसी ने सौ रुपये लगाए होंगे तो उनका पैसा बन चुका है तेरह सौ रुपये के आसपास, यानी कि बारह सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न यहाँ पे मिल रहे हैं, ट्वेल्व हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिल रहे हैं। तीन वर्षों में अस्सी परसेंट के रिटर्न है, एक साल में बहत्तर प्रतिशत के रिटर्न है। इसी प्रकार से अगर हम केमक्रक्स देखते हैं, केमक्रक्स का जो मैक्सिमम चार्ट दिखाई दे रहा है दो हज़ार सत्रह से दिखाई दे रहा है, यानी कि अप्रैल दो हज़ार सत्रह में इसकी लिस्टिंग हुई है और इन पाँच वर्षों में इसने आपको करीब साढ़े चार सौ प्रतिशत का रिटर्न दिया है। एक साल में एक सौ अट्ठासी प्रतिशत का रिटर्न बना के दिया है केमक्रक्स ने, जो कि काफ़ी शानदार रिटर्न है। मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों कंपनियों पे आप नज़र रखें, आप अपना अध्ययन करें, समय दर समय क्वार्टर के नंबर आने वाले हैं वो भी देखा करें और धीरे-धीरे अपने हिसाब से स्ट्रेटजी बना के निवेश करना शुरू कर सकते हैं। छोटी कंपनियां हैं तो थोड़ा रिस्क रहता है, इस चीज़ का भी ख्याल रखें। आपके विचारों का, आपके सुझावों का स्वागत रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।